हेलो दोस्तों, मैं हूं Sandeep Singh, welcome back to Reinforce lifeline for civil engineers. और आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं रोड, हाईवे और एक्सप्रेस में पूछे जाने वाले सबसे ज्यादा इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में, मोस्ट आस्क्ड इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में। यदि आप किसी रोड, हाईवे और एक्सप्रेस के प्रोजेक्ट में इंटरव्यू देने जा रहे हैं, चाहे वो आपका हाईवे इंजीनियर का इंटरव्यू हो, चाहे वो आपका साइट इंजीनियर का हो, चाहे वो आपका क्वांटिटी सर्वेयर का हो, चाहे वो आपका बिलिंग इंजीनियर का हो, तो इन सभी इंटरव्यूज में क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है, इंटरव्यूअर आपसे क्या क्या पूछ सकता है, उन सभी पे आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो आप बहुत सारी चीजें यहाँ से आप सीख के जा सकते हैं। और हाँ, ये मैटर नहीं करता है कि आप फ्रेशर हैं या फिर आप एक्सपीरियंस हैं, ये सेशन सभी के लिए होने वाला है। आप इसमें से काफी सारी चीजें सीख के आप एक इंटरव्यू में जा सकते हैं और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप इंटरव्यू जाके फोड़ सकते हैं। तो चलिए फिर हम अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो ये है पहला क्वेश्चन आपके सामने, आप देख सकते हैं why we always construct road in a trapezium shape. आप देखेंगे जितना भी हमारा रोड हाईवे एक्सप्रेसवे बन रहा है तो जो मोस्टली होता है वो आपका ट्रेपेजियम शेप में होता है। लेकिन क्यों होता है? आप देखेंगे कि रोड की जितनी भी ड्राइंग्स आती हैं तो उसमें दो तरह के टीसीएस होते हैं। एक तरह का टीसीएस वो होता है जो आपका ओपन एरिया में है और एक तरह का टीसीएस वो होता है जो आपका बिल्टअप एरिया में। तो जितने भी आपके टिपिकल क्रॉस सेक्शंस हैं, जितने भी आपके टीसीएस हैं, यदि वो आपके ओपन एरिया में, तो आप देखेंगे सौ में से सौ परसेंट आपके टीसीएस हमेशा ट्रेपेजियम शेप में होते हैं। लेकिन मुद्दे की बात यह है क्यों होते हैं? ये इसलिए होते हैं क्योंकि इस शेप में बाय डिफॉल्ट आपको सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी मिलती है। आप रेक्टेंगल के शेप में आप रोड बना ही नहीं सकते हैं, पॉसिबल ही नहीं है। आपका जो सॉइल है वो आपका एडजस्ट ही नहीं करेगा। आपका बाय डिफॉल्ट आप देखेंगे, आपने बचपन से लेके अभी तक आपने कई जगह काम चलते हुए देखा होगा कि कहीं पे काम हो रहा है, हम लोग कहीं पे मिट्टी डाल रहे हैं, तो आप जैसे ही मिट्टी डालना शुरू करते हैं, आपने थोड़ा मिट्टी डाला फिर और थोड़ा मिट्टी डाला, तो वो बाय डिफॉल्ट आपका इस तरह का शेप बनने लगता है। तो ये ट्रेपेजियम शेप है जिसमें हमेशा आपके रोड हाईवे एक्सप्रेसवे बनते हैं, क्योंकि इसमें आपको बाय डिफॉल्ट आपका मैक्सिमम स्टेबिलिटी मिल रहा होता है। और बाकी के जो आपके रोड हाईवेज आपके बिल्टअप एरिया में आते हैं, बिल्टअप एरिया मतलब वो एरिया जब आपका कोई रोड हाईवे किसी सिटी या टाउन से पास हो रहा है या फिर ऐसी जगह से पास हो रहा है जहाँ पे बस्ती है, जहाँ पे लोग रहते हैं, तो उसको बोलते हैं बिल्टअप एरिया। और बिल्टअप एरिया में जो आपके रोड के क्रॉस सेक्शंस होते हैं वो आपके रेक्टेंगल होते हैं, क्योंकि दोनों साइड आपका लाइन ड्रेन बन रहा होता है, दोनों साइड आपका नाला बन रहा होता है, तो लाइन ड्रेन होती है तो उसके सहारे आपका रेक्टेंगल रोड बन जाता है। नहीं तो हमेशा आपको ट्रेपेजियम शेप में ही देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what are the important components of road cross section. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे फ्रेशर ये और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब आप ऐसे फ्रेशर इंटरव्यू देने जाते हैं तो ज्यादा कुछ पूछने के लिए होता नहीं है सामने वाले के पास, तो वो क्या करता है, आपको नॉर्मली बोल देता है कि आप एक रोड का क्रॉस सेक्शन बना दीजिए और उसके क्या क्या इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं वो आप उसमें मेंशन कर दीजिए। तो ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो आप देख सकते हैं कि आपको किस तरह से एक रोड का क्रॉस सेक्शन बनाना है और उसमें क्या-क्या चीज़ें मेंशन करनी है। तो सबसे पहले आपका आता है कैरेज वे, उसके बाद आपके आते हैं कैरेज वे के बगैर में शोल्डर्स आते हैं, और उसके बाद जो पूरी टॉप ब्रेथ होती है उसको हम लोग फॉर्मेशन ब्रेथ बोलते हैं, और उसके बाद आपका राइट ऑफ वे आता है, और राइट ऑफ वे का जो बाउंड्री होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बाउंड्री लाइन बोलते हैं। उससे थोड़ा सा बाहर निकलेंगे तो आपका बिल्डिंग लाइन आ गया, उससे थोड़ा सा बाहर निकलेंगे तो फिर आपकी कंट्रोल लाइन आएगी, और बाकी दोनों साइड आपको ड्रेन देखने को मिल रही होती है, कभी आपकी लाइन ड्रेन होती है, कभी आपकी लाइन ड्रेन होती है। तो इस तरह से एक रोड के क्रॉस सेक्शन में सारे कंपोनेंट्स होते हैं। तो इसको आप प्रॉपर तरह से आप डिलीवर कर सकते हैं और इन कंपोनेंट्स के बारे में भी आप थोड़ा-थोड़ा पढ़ लीजिए, कभी काम आ सकता है। अदरवाइज मैंने लास्ट मंथ एक हाईवे के इंटरव्यू क्वेश्चंस का वीडियो बनाया था और आप लोगों ने इसमें बहुत ज़्यादा प्यार दिखाया था, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप वो वाला सेशन जाके देख सकते हैं। तो उस सेशन में हमने ये सारी चीज़ें डिटेल में कवर की हैं, जितने भी कंपोनेंट है मोस्टली मैंने वहाँ पे इन सभी को एक्सप्लेन किया हुआ है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या होने वाला है, what is carriageway and its type. देखने में तो कुछ नहीं है, कैरिजवे क्या है, कुछ नहीं है, लेकिन पूछ लेगा तो आप जवाब नहीं दे पाएंगे, ठीक है ना, कुछ भी फिर उल्टा सीधा बोल के आ जाएंगे। तो प्रॉपर लैंग्वेज में आपको जवाब देना है। आपका जवाब आपकी क्वालिफिकेशन को बताता है कि आप किस लैंग्वेज में, किस लहजे में आप जवाब दे रहे हैं। तो कैरिजवे क्या होता है, आप इसको कैसे डिफाइन करेंगे? तो कैरिजवे आपका किसी भी रोड, हाईवे, एक्सप्रेस में वो स्पेस होता है जहां पे आपका एक्चुअली में आपका व्हीकल मूव कर रहा होता है, लीगली आपका व्हीकल मूव कर रहा होता है। और सिंपल भाषा में समझें तो आप देखेंगे रोड, हाईवे, एक्सप्रेसवे में जो कंटिन्यूअस मार्किंग होती है उसके बीच का जो स्पेस होता है उसको बोलते हैं कैरिजवे। आप देखेंगे रोड, हाईवे, एक्सप्रेसवे में दोनों साइड इस तरह से कंटिन्यूअस वाइट मार्किंग होती है, तो उसके बीच में जितना भी स्पेस है उसको बोलते हैं कैरिजवे, जो आपका एक्चुअली व्हीकल को मूव कराने के लिए बनाया गया है। आप वहां पे व्हीकल को रोक नहीं सकते, यदि आपने वहां पे व्हीकल रोक दिया तो आपका चालान भी कट सकता है अगर किसी ट्रैफिक पुलिस वाले ने देख लिया, और वहां के ट्रैफिक कानून बहुत सख्त हैं। ये मेरे साथ हुआ, ये मेरा एक्सपीरियंस है। मैं लास्ट ईयर गोवा घूमने गया था, तो वहाँ पे मतलब मैं एयरपोर्ट की तरफ जा रहा था, तो हमने वहाँ पे सिर्फ कैरिजवे पे गाड़ी रोक दी थी, पुलिस वाले ने रोका तो हम वहीं पे रुक गए, तो उसने चालान काट दिया। तो कैरिजवे आपका गाड़ी चलाने के लिए बनाया गया है, रोकने के लिए नहीं बनाया गया है। आपको गाड़ी रोकनी है तो फिर आप कैरिजवे के बाहर आके रोकिए, जो कि शोल्डर होता है, उसको भी हम आने वाले सेशन में डिस्कस करेंगे। तो ये हमारा कैरिजवे होता है। अब कैरिजवे कितने टाइप का होता है? कैरिजवे होता है आपका दो टाइप का, एक आपका सिंगल कैरिजवे होता है और एक आपका ड्यूअल कैरिजवे होता है। सिंगल कैरिजवे क्या होता है, आप देख सकते हैं कि एक कैरिजवे जिस पे जाने वाले व्हीकल और आने वाले व्हीकल दोनों मूव कर रहे होते हैं, एक ही कैरिजवे पे जाने वाले व्हीकल और आने वाले व्हीकल दोनों ही मूव कर रहे होते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग सिंगल कैरिजवे, जो कि आप विलेज रोड में देख सकते हैं या फिर जो आपके अदर डिस्ट्रिक्ट रोड होते हैं उनमें आप देख सकते हैं। और इसके अलावा जो आप अभी देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, वो हमारा क्या है, ड्यूअल कैरिजवे, जिसमें हम जाने के लिए जाने वाले व्हीकल्स के लिए एक अलग कैरिजवे बनाते हैं और आने वाले व्हीकल्स के लिए एक अलग कैरिजवे बनाते हैं, और इन दोनों को सेपरेट करने के लिए बीच में मीडियन भी देते हैं, जो कि मोस्टली आपको टू लेन हाईवेज में, फोर लेन हाईवेज में और आपको एक्सप्रेसवे में देखने को मिलता है। और कभी-कभी आपसे इंटरव्यू में ये भी पूछा जा सकता है कि कैरिजवे की ब्रेथ कितनी होती है, तो वो डिपेंड करता है कि कितने लेन का कैरिजवे है। यदि आपका सिंगल लेन का कैरिजवे है तो उसकी ब्रेथ कितनी होती है, 3.75 मीटर। यदि आपके मल्टी लेन के कैरिजवे हैं तो आपका एक लेन हो जाएगा 3.5 मीटर का, और जितने लेन का कैरिजवे है आप उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो एक लेन आपका 3.5 मीटर का है, यदि टू लेन का कैरिजवे है तो कितना हो जाएगा आपका 7 मीटर हो जाएगा। इस तरह से चीजें होती हैं। यदि आप रोड, हाईवे और एक्सप्रेसवे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में काम करना चाहते हैं और आपका जॉब नहीं लग रहा है, आप परेशान हैं, यदि आपका जॉब लग भी गया है, आपकी ग्रोथ नहीं हो रही है, तो आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सूचना, मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ हाईवे प्रोजेक्ट्स के क्वांटिटी सर्विंग और बिलिंग के ऑनलाइन लाइव सेशंस जो हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल होंगे। ये आपका पूरा 45 डेज का ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा जिसमें डेली एक घंटे मैं आपके साथ आके लाइव इंटरेक्शन करूंगा मंडे टू सैटरडे, और ये सेशन आपको शाम के समय मिलेंगे 8 से 9 में। यदि आप जॉब करते हैं, जॉब नहीं भी करते हैं तो आप जॉब से फ्री होके आप ये 8 से 9 का सेशन ज्वाइन कर सकते हैं। हो सकता है ये एक आपका हाईवे प्रोजेक्ट्स की क्वांटिटी सर्विंग और बिलिंग का ट्रेनिंग प्रोग्राम आपके कैरियर में जे कर बुला दे। और ये ट्रेनिंग प्रोग्राम 15 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। इस पूरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में मैं आपको अपने 8 से 9 साल का एक्सपीरियंस देने जा रहा हूं, जिसमें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आपके हाईवे प्रोजेक्ट्स का साइट एग्जीक्यूशन, क्वांटिटी सर्विंग और बिलिंग के बारे में, वो भी साइट की वीडियोस के साथ, एनिमेशन के साथ, और जो भी आपके आईआरसी और morth के रेफरेंस होते हैं उन सारी चीजों को हम डिटेल में डिस्कस कर रहे होंगे। और इस पूरे 45 डेज के ट्रेनिंग प्रोग्राम में मैं आपको नेशनल हाईवे जैसे प्रोजेक्ट्स और एक्सप्रेसवे जैसे प्रोजेक्ट्स का लाइव प्रोजेक्ट ड्राइंग के थ्रू फ्लेक्सिबल पेमेंट और रिजिड पेमेंट दोनों का केस स्टडी देने वाला हूं, स्टार्टिंग से लेकर हैंडओवर तक। और इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में और डिटेल में आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां पर जाके हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें आपको अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है और उसके बाद आपको फ्रंट स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा होगा हाईवे प्रोजेक्ट्स के क्वांटिटी सर्विंग और बिलिंग का ऑनलाइन लाइव सेशन, जिसमें जाके आप इस पूरे ट्रेनिंग प्रोग्राम का एक डेमो सेशन देख सकते हैं कि इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में 45 डेज के सेशंस में हम आपको क्या क्वालिटी कंटेंट डिलीवर करने वाले हैं। और इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में और आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो नीचे दिए डिस्क्रिप्शन में आप कॉल करके इंक्वायरी कर सकते हैं। और लास्ट डेट है आपका 15 जनवरी, यहाँ से हमारा बैच स्टार्ट हो जाएगा और इसकी फीस है मात्र मात्र पाँच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। तो आप इंतजार किस बात का कर रहे हैं, जाइए और इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में एनरोल करिए जो कि 15 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद ये बिल्कुल क्लोज हो जाएगा। इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को मात्र मात्र हमने 25 स्टूडेंट से लिए रखा है ताकि मैं सभी स्टूडेंट के साथ one to one live interaction कर पाऊं और उन्हें हाईवे प्रोजेक्ट्स की क्वांटिटी सर्विंग और बिलिंग के बारे में कंप्लीट नॉलेज दे पाऊं। अगर आपको इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ना है, ग्रो करना है, तो सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो है आपकी लर्निंग और सिर्फ लर्निंग। आप सिर्फ सीखने से ही आगे बढ़ सकते हैं। तो I hope आप इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में एनरोल करेंगे। बाकी मिलते हैं 15 जनवरी के इस लाइव सेशन में। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, what is median and its type. और अभी हमने डिस्कस किया था कि मीडियन क्या होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मीडियन को आप बहुत अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं। मीडियन क्या होता है, जो आपका कैरेजवे है उसको सेपरेट करने के लिए जो हम प्रोवाइड करते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मीडियन बोलते हैं। इसी को डिवाइडर या फिर सेपरेटर बोला जाता है। लेकिन जो हमारी इंजीनियरिंग की जो टेक्निकल लैंग्वेज होती है उसमें हम इसको मीडियन ही बोलते हैं, जो कि आपके कैरेजवे को सेपरेट करने का काम करता है। आप देखेंगे जहां पर ड्यूअल कैरेजवे होता है उसके बीच में आपको मीडियन देखने को ही मिलेगा। अब ये मीडियन है तो इसको हम क्यों प्रोवाइड करते हैं, वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि मीडियन क्यों प्रोवाइड की जाती है। और मीडियन के कई टाइप्स होते हैं, आपको पता हो सकता नहीं पता हो, मैं आपको बता दूं। मीडियन में आपको कई तरह के टाइप देखने को मिलते हैं। आपकी रेस्ड मीडियन होती है, आपकी डिप्रेस मीडियन होती है, आपकी फ्लश मीडियन होती है। और आप अगर मीडियन की साइज की बात करें तो आप जब ओपन एरिया में होते हैं, किसी सिटी या टाउन के बाहर होते हैं, तो आप देखेंगे हाईवे के प्रोजेक्ट्स में, एक्सप्रेस के प्रोजेक्ट्स में मीडियन बहुत बड़ा होता है, ठीक है ना, पाँच मीटर, दस मीटर, पंद्रह पंद्रह मीटर चला जाता है आपके एक्सप्रेस वे के केस में। और वहीं पर जब आप बिल्टअप एरिया में आते हैं, आप किसी शहर या किसी सिटी या फिर टाउन के अंदर आते हैं, तो वहाँ पे आपका मीडियन बहुत कम रखा जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? तो आप लोग चाहें तो मैं आपके लिए मीडियन का एक बिल्कुल सेपरेट वीडियो बना दूंगा। यदि आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे तो हम लोग मीडियन पे एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि एज पर आईआरसी और एज पर morth मीडियन में क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं हाईवे के प्रोजेक्ट्स में और एक्सप्रेस के प्रोजेक्ट्स में मीडियन के क्या स्टैंडर्ड्स हैं और कितने टाइप की मीडियन होती है, क्यों होती है, उन सब पे हम लोग डिटेल में डिस्कस कर लेंगे यदि आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। और नॉर्मली जो मीडियन का साइज होता है वो आपका ढाई से पाँच मीटर का होता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आप देखेंगे तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज शोल्डर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। शोल्डर क्या होता है, इसको आप कैसे डिफाइन करेंगे कि शोल्डर क्या होता है। आप देखेंगे जो आपका कैरिजवे होता है, कैरिजवे के बाहर जो आपका स्पेस होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, शोल्डर। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमारा ये कैरिजवे है और ये कैरिजवे कौन सा है, ये आपका टू लेन का सिंगल कैरिजवे है, ठीक है ना। तो जैसे ही आप देखेंगे दोनों साइड हमारी क्या कंटिन्यूस व्हाइट मार्किंग है, आप उससे जैसे ही बाहर निकलेंगे तो आपका क्या स्टार्ट हो जाता है, शोल्डर। तो जो कैरिजवे के बाहर का जो स्पेस है उसको हम बोलते हैं शोल्डर, जो कि ऐसे सर्विस लेन का काम करता है। कैरिजवे आपके व्हीकल के मूवमेंट के लिए बना हुआ है। बाकी यदि आप किसी व्हीकल को रोकना चाहते हैं, आप लॉन्ग ड्राइव से आ गए हैं, थक गए हैं, चाय सुट्टा लेना चाहते हैं, तो आप शोल्डर पे आके अपने व्हीकल को रोक सकते हैं। तो कैरिजवे आपके व्हीकल के चलाने के लिए बना है, बाकी जो आपका शोल्डर है वो आपका ऐसे सर्विस लेन काम करता है, आप उस पर अपना व्हीकल रोक सकते हैं। और इसके अलावा जो आपका शोल्डर होता है वो आपके कैरिजवे को स्टेबिलिटी भी प्रोवाइड करता है। तो दो तरह के शोल्डर होते हैं, एक आपका पेव्ड शोल्डर होता है और दूसरा आपका अर्थन शोल्डर होता है। तो आप यहाँ पे देखेंगे आपको सामने आपको अर्थन शोल्डर भी दिख रहा होगा और आपको पेव्ड शोल्डर भी दिख रहा होगा। तो कहीं कहीं पे आपका केवल अर्थन शोल्डर होता है, कहीं कहीं पे आप देखेंगे, कहीं कहीं पे क्या मोस्टली आप देखेंगे तो आपको कैरिजवे के बाहर पहले पेव्ड शोल्डर मिलेगा, फिर आपका अर्थन शोल्डर मिलेगा। और इसमें भी बहुत सारे प्रोविजंस हैं। आप शोल्डर में देखेंगे कि जो आपके नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट्स हैं तो उसमें शोल्डर के लिए अलग प्रोविजंस हैं, जो आपके एक्सप्रेसवे के प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें शोल्डर के लिए अलग प्रोविजंस हैं। अगर आप चाहेंगे तो हम इस पर भी एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बना सकते हैं, बस आप चाहें और मुझे कमेंट करके बताएं। तो आने वाले सेशंस में चाहे वो आपका मीडियन हो चाहे वो आपका शोल्डर हो, इस पर हम डिटेल में डिस्कशन कर रहे होंगे एज पर आईआरसी और morth के रेफरेंस के साथ। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट हमारा क्या क्वेश्चन है, what is the difference between NGL and OGL. और ये बहुत इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन है और ये हमेशा पूछा जाता है जब भी आप किसी हाईवे के इंटरव्यू में जाएंगे तो मोस्टली पॉसिबिलिटी है कि आपसे पूछा जाए कि एनजीएल और ओजीएल क्या होता है। तो पहले हम लोग एनजीएल को डिफाइन कर लेते हैं। एनजीएल क्या होता है, नेचुरल ग्राउंड लेवल, और ओजीएल क्या होता है आपका ओरिजिनल ग्राउंड लेवल। अब इसके नाम से ही समझ आ रहा है नेचुरल ग्राउंड लेवल मतलब जो आपकी अर्थ सरफेस है, जो आपका ग्राउंड है, आप उसमें बिना छेड़खानी किए डायरेक्टली अगर आप लेवल उठा रहे हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेचुरल ग्राउंड लेवल बोल रहे हैं। जैसा है वैसा आपका ग्राउंड रहने दीजिए, उसमें आप कुछ भी छेड़खानी मत करिए।
सीधा आप लेवल उठा लीजिए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, नेचुरल ग्राउंड लेवल। अब ओजीएल क्या होता है, ओरिजिनल ग्राउंड लेवल, मींस जो आपका ग्राउंड लेवल था आपने उसमें छेड़खानी कर दी, आपने वहाँ पे पेड़ पौधे काट दिए, वहाँ से आपने घास फूस हटा दी। यदि हम टेक्निकल भाषा में बात करें, आपने उसमें साइट क्लीनिंग कर दी, आपने वहाँ पे सीएनजी का काम कर दिया, क्लियरिंग एंड ग्रबिंग का काम कर दिया। अब उसके बाद आप जो लेवल उठाएंगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओरिजिनल ग्राउंड लेवल। तो ये आपका डिफरेंस होता है। आप बिना किसी छेड़खानी किए अर्थ सरफेस पे जो आप लेवल उठाते हैं उसको बोलते हैं नेचुरल ग्राउंड लेवल। आप उस पर छेड़खानी कर देते हैं, आप वहाँ पे साइट क्लीनिंग का काम कर देते हैं, सीएनजी का काम कर देते हैं, उसके बाद जो लेवल आते हैं उसको बोलते हैं ओरिजिनल ग्राउंड लेवल। और ये दोनों लेवल ही बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जब हम किसी रोड हाईवे के प्रोजेक्ट्स में कटिंग और फिलिंग की हम कैलकुलेशन करते हैं, तो इसी के बिहाफ पे हो रही होती है। आगे देखेंगे, नेक्स्ट हम बात करेंगे जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन वो क्या है, roller speed should not be more than. तो जो आपका रोलर स्पीड है वो कितनी होनी चाहिए। आप देखेंगे जितना भी हमारा रोड हाईवे एक्सप्रेसवे बन रहा है वो बिना रोलर के तो नहीं बन सकता है, क्योंकि उसके बिना कॉम्पैक्शन ही नहीं हो सकता है। चाहे आप एम्बैंकमेंट की लेयर डालें, चाहे आप सबग्रेड की लेयर डालें, चाहे आप जीएसबी डालें, चाहे आप डब्ल्यूएम डालें, चाहे आप डीबीएम डालें, कोई सी भी आप लेयर डालेंगे तो उसके ऊपर आपको रोलर तो चलाना पड़ेगा। और मार्केट में कई अलग-अलग तरह के रोलर्स आते हैं। तो रोलर की स्पीड कितनी होनी चाहिए? रोलर की स्पीड आपकी 5 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। आप ज़्यादा से ज़्यादा 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड रख सकते हैं। और एक बात आपको और मैं बता दूं कि रोलर की जितनी स्पीड कम होगी उतना ज़्यादा आपका अच्छे से कॉम्पैक्शन होगा। अब आप रोलर चला रहे हैं, आप सट से निकाल देते हैं तो जो आपकी सरफेस है उसके ऊपर लोड ही नहीं आएगा। बात समझ रहे हैं? अब रोलर आपका धीरे धीरे चलेगा तो पूरा लोड आपकी सरफेस के ऊपर आएगा, आपकी सरफेस अच्छे से कॉम्पैक्ट हो रही होगी। तो इसलिए आप देखेंगे एज पर आईआरसी और एज पर morth जो रिकमेंडेशन होते हैं उसके अकॉर्डिंग जो आपकी रोलिंग की स्पीड है वो आपकी 5 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, वो है हमारा what are the maximum size of vehicles for design of highways. और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, शायद आपको पता हो और हो सकता है आपको नहीं पता हो। आप देखेंगे इंडिया में जितना भी रोड बन रहा है, जितना भी आपका हाईवे बन रहा है, जितना भी आपका एक्सप्रेसवे बन रहा है, वो किस साइज ऑफ व्हीकल के लिए डिजाइन किया जाता है। वो आपका साइकिल के लिए डिजाइन किया जाता है, वो आपका बाइक के लिए डिजाइन किया जाता है, वो आपका किसी कार के लिए डिजाइन किया जाता है, फिर वो आपका किसी बस और ट्रक के लिए डिजाइन किया जाता है। ऐसा नहीं है, एक स्टैंडर्ड मैक्सिमम साइज होता है कि हमारा जो व्हीकल है उसकी क्या मैक्सिमम लेंथ होनी चाहिए, हमारे व्हीकल की क्या मैक्सिमम ब्रेथ होनी चाहिए और हमारे व्हीकल की क्या मैक्सिमम हाइट होनी चाहिए। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए हम लोग अपने रोड हाईवे एक्सप्रेसवे को डिजाइन करते हैं। लेकिन अभी कितनी होनी चाहिए वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए। बताने को तो मैं आपको अभी भी बता सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा रिसर्च करें, आप थोड़ा सा पढ़ें, फिर आप मुझे कमेंट करके बताएं कि इंडिया में जो आपके रोड हाईवे एक्सप्रेसवे डिजाइन हो रहे हैं वो किस मैक्सिमम साइज ऑफ व्हीकल के लिए हम लोग डिजाइन करते हैं। तो आई होप आपको ये सेशन पसंद आया हो कि हाईवे के इंटरव्यूज में क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हो सकते। तो आई होप आपको ये सेशन पसंद आया हो कि हाईवे के इंटरव्यूज में क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep learning and keep exploring. Thank you so much.